है आइ गाइज वेलकम बैक टो प्रकोडिक कर इस वीडिए बात करने वाले हम इन्हेरी टाइम्स के बारे में इससे पहले हमने कवर किया था विजिबिलिटी कि विजिबिलिटी के बंदर हमने बात करी थी कि एक चीज़ होती है चाइडड पॉंट्रेक्ट बाले ठीक हे मैंने मिवह बताया था खिए इन्हेरे टाइंस का कशने था ठीक है रहां और जिसने नहीं किया उनके लिए वीडियो आईकि रेडिय आपके लिए और जिनको आता क्या है लोगा एक ठीक है यह आधी चीज़ देखेंगे और क्या देखेंगे इसमें कुछ और खास ही तो चलो ठीक है और क्या खास देखेंगे इसमें हम देखेंगे दो keyword एक है virtual एक है override इनका use देखेंगे यार ठीक है प्राण प्राण पर खजाएंगे और तो का दूली अंधर यूड़ यूडब उट चानल but what I want to say is this content can be better consumer if you consume it on nardos.io because programming is a doing activity so if you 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 really want to learn it you have to code the questions and on ados besides videos we have these questions and we have mcqs faqs in videos and a lot more we also फिभłos Southern एंप हर्यारी तर तर नेप़ टेम perception सीमॉζ 1994 स को सֹिभ स्भूर two एंपरभ्येर्थ कि further नाइस के विए फन्राट मुथने का तब ब्यूर नार सिरे ते हुपभ ठमॉड़ टो, striving हो घ्ठी विस्के स्कりंख को तर आप सब्सूर थिए त停 तो वीडियो मिस्स करने लाइक तो है नहीं देखने तो आपको पढ़ेगी अगर आपको पहरे से आता भी है तो उपस का कॉंसेप्ट ठीक है आपको यहां जानकरी एक का त्रक करने ही पढ़ेगी ठीक है जी चलिए आगे बढ़ते हैं सासे पढ़े में क्या करता हूँ एक अपना अपथन बनाता कॉंच्छ ऊंट्रेक्ट इसक्थ और नौज पसे इसक कर देते हैं पॉबलिक और कर देतі है 5 मे可以 अ से Sonra ng ईथे चेंज हो रहा है ठीक है और रिटर्ण करा देगा यह एक स्ट्रिंग करेगा मेमोरी लिखना पड़ेगा कीवर्ड ठीक है जी एक वीडियार इस पर भी करी लेंगे एक वीडियार मेमोरी स्ट्रिंग वगर आप भी करेंगे ठीक है मेमोरी और यह स्ट्रिज वगर आप भी करे लिखते हैं मैं इसे रिटन करता हूं ऐसे लिटन जिलिए आयएं इन इन इंपाया इन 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 ए ठीक है इस इज तो यह दल गहाएंगा ऐसा में चार फंक्शन और टीन फंक्शन और उन्हें चार फंक्शन होचांगे ठीक है control V इसका नावक देता है function 2 इसका नावक देता है function 3 इसका नावक देता है function 4 ठीक है ये 4 function हो गए बस ये बताते हैं कि हम किसके अंदर हैं ये बताते हैं अब suppose let's say मुझे एक और contract बनाना है मुझे contract बनाना है उसका नाम है B ठीक है बीमी मैं क्या चाहता हूं बीमी मैं चाहता हूं कि यह चारो के चारो function है न यह सारे मेरे पास होने चाहिए और मैं चाहता था कि यह fourth function में एक चीज़ हो जाए बस fourth function कहे I am in contact B बागी सारी चीज़े सेम रहे मुझे कोई मतलब नहीं है fourth function का code में change करना चाहता था इतना काम करना चाहता था ठीक है अब अगर मैं इसको करना पड़ेगा इसको करना पड़ेगा और इस तरह से अब मैं यह सारी function यूज़ कर पाँगा ठीक है कैसा लेम सा तरीका है इसको करने के लिए पहला पुराना चीड हटाते है एक को करता हूं फिर बी को करता हूं दॉन अब इंडिपेंडेंट है इस चीज की वाज़े से कॉपी हो रही है इतनी ज्यादा ठीक है चलिए यह यार पहले- इसको देखते है एक के अंदर क्या है फनवन फनटू इन्हें सब को कॉल कर देता हूं सब सेमी बात कह रहे थे कहा पर यह अब यह देख लो बी को देख लो बी में बस एक ही function अलग बात कहेगा जो हमने change किया था यह function क्या कहेगा I am in contract B बागी सारे में चाह रहा था सेम हो मारे पास आती है जहां मैं यह चाहता हूं कि यार मेरे पास जो already existing contract है ना उसके state variable या function में as it is किसी और contract में use करना चाहता हूं कुछ change करने के साथ मतलब कुछ change चाहता हूं उसके अंदर किनी किनी चीज़ों में कुछ कुछ change चाहता हूं या फिर नहीं भी चाहता हूं उसक इसकी property सारी मेरे पास आ जाए ठीक है चाहूं मैं उनको change करना या ना चाहूं वह अलग बात है वह बात में देखेंगे मैं चाहता हूं यह सारी कुछ ठीक है अगर as it is चाहता है let's say यह लिखता मैं यह मैं चाहता है कि सारा कोड़ मेरे पास आ जाए करने के लिए का करना प आ जा बीया हि यह इसका चायल्ड बन गया है content एकया यानए content एजो है पेरेंट ऐ मेरा बीमुल बात है यह है अब हमारे पेरेंट इसके दी 배 कांच्ट के है का वह रहा है कैसेम चल्था एक सेकनर है यह है पेरेंट और यह है अमारा चायल्ड कि ऊए यह इसकी pans प्रापपे स सारी इनहरी चाइल्ड में हो गई है, अब देखना, अब देखना जादूई चीज, मैं यह करता हूँ, और डिप्लॉई करते हैं A को, तो डिप्लॉई करते हैं B को, अब भी दिखा जाएताँ तुम्हें, बी के पास है सब कुछ आ गया, कुछ कोड़िन लिखाए इसके अंदर मैंने, ठीके, और और अटो कंपाइल ओने, ठीके, यह मैं सूच ना, पुरा नहीं है, ठीक, और अटो कंपाइल ओने, देख रहे हो, मैंने कुछ बनाए है नहीं, इसके अंदर और सब कुछ आ रहा है मेरे पास सबी ठीक है मेरे पास सब कुछ available है तो सारी सारी property इनेरिट कर ली अगर मैं हाँ पर करता हूँ एक statary बना जटा हूँ मैं बना जटा हूँ हमाँ पर esa给 कर देता हूँ ताक Жodan कि इसका नावग देते हैं एक्स में कुम वह देते हैं च्रु हो पास पर पना देता हूँ कि में पुबलिक को और इसमें डिलेते हैं ओनर और इसमें काईडर से लेंगे मैसेज मैस.center क्या एक global variable है कहीं भी उसकर सकते थोड़ा सा इसी बताती है रिवाइस कराने के लिए ठीक है चलो जी मेर बात के आते हैं अभी देखो ये जो है किसके अंदर है एक अंदर है ये जो है किसके अंदर है एक अंदर है बी में भी आ जाएगा देखो क्या करता हूं मैं यह दिखा रहा हूं तो मैं बस यह बिलीव कराने के लिए कि हाँ जी कुछ लिखने के जरूत नहीं है इसकी सारी प्रोपर्टीज स्टेट हो वैरियेबल हो या फंक्शन हो फंक्शन के अंदर की जो भी चीज़ियों हो सब कुछ ना इसके पास आ जागा डिपलोई किया ए डि देख रहे हो सब कुछ आ रहा है हैं यह मेरे मेरे मैसे डॉट चंटर की वैसे था इस अकाउंट का एडरा से बस चलो अब भी देख लेते हैं क्या बात है बी में भी सब कुछ आ गया बिल्कुल आ गया और यह रहा ठीक है डिटो हर्ची से बढ़े करके तो यह चीज़ आ मारी है कि सरिफ इस एक ही वैसे चाल बन जाता है और उसकी सारी प्रॉपर्टी एक्सिस कर सकता है अब वह वाली बात अब एडिट करने वाली बात ठीक है मैं क्या चाहता था क्यार मैं चाहता था बताता हूं पहले मेरी चाहत यह थी कि यह सब तो मैं as it is एक्सिस करना ठीक तो क्या करते हैं उस चीज के लिए देखिए यहां काम आता है keyword virtual और दूसरा क्या था override ठीक है मैं चाहता हूँ इस function को edit करना बी के अंदर ठीक है तो a permission देगा परमिशन कैसे देखा इहां लेके का virtual वर्चुल लेक दिया है इसने permission दिया है कि यहां जब तू b में इसको edit कर सके यहां से इसने permission दिया है इसको परमिशन दे रहा है edit करने की मैं रिखता हूँ पर virtual अब यह दौनों ना edit होने की permission ले चुके हैं a से कहां edit होने की b के अंदर यहां तो same रहेंगे a के अंदर यह लोग सेम रहेंगे b के अंदर edit हो पाएंगे कैसे होंगे वो देखिए अब यह हर्ची deploy करके दिखाऊँगा कोई बात अगर पी में है बागी सब गुर है और virtual कीज़ गए हैं लिखना पड़ता है हमें override बस इतना सा काम override keyword ने क्या किया इस function को override कर दिया allow किस ने किया a ने allow किया कैसे किया virtual keyword से allow किया वर्चुल keyword से allow किया override से override हो गया उसके अंदर का जो भी code था बहुत सिंपल बात अब क्या करता हूं इसको ना में तुम्हें deploy करके दिखा लता हूं और अच्छे संज में आ यह बात ऐसा नहीं कि यह change हो गया यह इस function के से इम रहा deploy किया a deploy किया b अब देखो कमाल यह चेक रहाता हूं 1 1 1 2 1 3 1 4 owner और x यहां देखो इसके अंदर क्या आ रहा है इसके अंदर क्या आ रहा है इसके अंदर क्या रहा है यह आ रहा है compile तो दोनों हो गया है deploy दोनों हो गया है क्या change आया एक अंदर कुछ चेंज नहीं आया ठीक है अब देखते हैं हम भी के अंदर 1 1 1 2 अब देखो फन 3 1 4 क्या है change हो गया override हो गया code change हो गया कैसे हुआ override keyword की वैसे और virtual keyword की वैसे ठीक है उनर चेक कर लेते हैं एक्स चेक कर लेते हैं सब कुछ सारी property वैसी वैसी रही तो इस तरह हम क्या करते हैं किसी ब्हुर्ड़ चीज को हम change करना चाहते हैं कुछ बहुत-बहुत सिंपल बात, बहुत सिंपल बात, चलिए, एक ठोडा सा एडवांस परजन देख लेते हैं, अब मैं चाहता हूँ, एक कॉंट्रेक्ट बनाना, जो किसका चायल्ड हो, बी का चायल्ड हो, ठीक है, यह देखू, क्या होता है, आपर मैं लिखता हूँ, कॉंट्र इसे हमको एकसे देना पड़ेगा, एकसे देने कलिका लिखना पड़ेगा, वर्चुल, ठीक है, यह ओवराइड किसके लिए है, इसके लिए, इसको ओवराइड करने के लिए, अब यह जो नया फंक्चिन बना है, इसे एड करने की पर्मिशन दे रहा है, यह, बी कॉंट्र तो यहां वर चले क्यों इसको कर लेँ पर जब तू अपने कारी हो रहा है यह फंक्षेश को क्या दिखेगा यहां से िसकी मितल इस Taylor नियुक्हां की इस अनुरुकी विदेख लो सबी है कि विद्द्द कुम्शन इस तरह का है इस अब देख लो, code में का change करगा, simply कहा देखा, मैं भई C होगी, I am in contact C, ठीक है, और इसके पास कौन-कौन से, इस वक्त function होंगे, और state variable होंगे, वो भी देख लो, सोच के देखो, कौन-कौन से होंगे, ठीक है, मैं deploy कर रहा हूं, और तुम सोच के देखो, फिर बताने यार, ये चेक कर लेते हैं, C कर्じहां, भी टैक हो, अब हो गया, से लिक टोय ठीक हो, ठीक है, यहाँ सब दिखा देता हूं, एक करके, यहाल, इसके अंदर को लिक्तकत नहीं हूए, को चेंज नहीं किया है, and okay सब देख लो यार सब वो यह जो A के अंदर लिखा हुआ था अब बी की बारी यहाँ दो जगा चेंज किया था वो दो जगा देख लेते हैं और वो दो जगा चेंज हो रखा है ठीक है इसने क्या किया इस function के लिए अंदर जो यूज करा है मतब कहेंगे तो इसको भी चैल्ड लेकिन concept समझाएं के बता रहा हूँ इसके पास इसकी भी सारी properties है और इसकी भी in short कैसे हो रहा यह काम यह तो जानता है सिर्फ इसको यह जानता है सिर्फ इसे बस बात इतनी खतम ठीक है इसके पास जितनी properties है ठीक है वो इसके पास आजाएंगे इसके पास कितनी properties थी यह जो थी इसकी नई खुद की properties और जो इनिहरेट करी थी हां से वो properties इस बात को समझ पार है अच्छे से C जानता है सिर्फ B को B के पास जो जो चिलिए थी वो आगी है अब C के पास बस बात खतम इसलिए ही तो इसलिए ही तो जब ये वाला function आता है ठीक है ये वाला function ये देखू third आया है इसके पास C is B ठीक है मैंने इसकी किया B को क्या बना दिया C का parent बना दिया तो यहाँ देखना मैं तो मैं देखता हूँ third function third में क्या डखा है I am in contact B तो यार बी से देख रहा है, तो बी के जो है properties उनको देख रहा है फंटू में क्या था, I am in contact A तो यार यही था, बी के अंदर यह जो बी contact था, बी contact के अंदर के लिखा है I am in contact B, यहां के लिखा है I am in contact B इसकी वज़े से तो यह थे इसके खुद के, खुद की properties ठीक है, इसने क्या किया इस function को edit कर दिया इस function को अगर हम check करते हैं, तो fourth हो गया है edit बस, लेकिन यह जो था, किसका था, edit किसका था यह B का था, खुद का, B ने खुद इसको override किया था, बागी सब B ने कहां से लिया था, A से लिया था, तर यह सब कुछ आ गया उसके पास, जो A ने दिया था, ठीक है और यहां भी देख लो क्योंकि इसने A से as it is ले लिया था, edit नहीं करा था तो इसमें वो सारी values है, ठीक है यह क्या करता है, इस बाद को दुबार समझ लो यह सिर्फ B को जानता है, जो भी B के पास है उसको देखेगा यह simple, ठीक है तो comparison करना हो, तो इन दो के बीच में करो पहला contact यह, इसमें और इसमें, ठीक है अब देख लो, fun 1, fun 2, fun 3 इसमें क्या है, fun 1, fun 2, fun 3 same string है, same string है हाँ जी, बिल्कुछ सही है, same है अगली वीडियो में इसको और भी concept करेंगे, इस वीडियो में इतना है, मिलते हैं नेक्स वीडियो में